Hello kids, how are you? आज के lecture में आपका स्वागत है आज का हमारा subject है General Knowledge इससे पहले भी हम एक lecture General Knowledge का complete कर चुके है आज हमारा General Knowledge का दूसरा lecture है जीके के हमने पहले lecture में क्या सीखा था? हमारा first chapter कौन सा था हमारा first chapter? My family family के बारे में आपने सीख लिया इसका homework भी कर लिया आज का हमारा दूसरा chapter है my body हमारे second chapter है my body पहले हमने family के बारे में सीखा आज हम सीखेंगे my body मतलब parts of body हम हमारे body को पेचानते हैं क्या है हमारे body में eyes, ears, nose वो सब face में हैं फिर legs, hands head, hair knee, toes, fingers वो सब है ना तो आज हम उसके बारे में सीखेंगे ओके, now look at this picture पिक्चर सापने देखा second my body second chapter यहाँ पे एक आपको birds दिखाए दे रहा है वो birds बोल रहा है I have a big eyes, legs, wings and a tail what are the names of your body parts वो birds क्या बोल रहा है कि I have a इतले मुझे यह था तो मुझे एक big है two eyes है two legs है two wings है and a tail एक tail है तो यह है मेरे body parts तो आपके body के parts क्या है वो आपको बताना है now join the dots and complete the pictures यहाँ पे आपको एक pictures दिया गया है उस pictures में अगर आप जो dot दिया गया है वो dot को joint करो तो एक boys का picture बनता है तो उसमें जो arrow किया गया है तो उस arrow में से जो हो है जो blanks दी गई है वो आपको complete करनी है वो आपके body के parts के name है उसके जो spelling है वो आपको complete करने है now चलो हम one by one उसको read करते जा रहे है आप धियान से सुनिये गया spelling को याद भी रखना है first first का arrow कहाँ पे है head head यानि हमारा जो sear है वो इसका spelling क्या है h e a d head second second arrow कहाँ पे है ear ear मतलब हमारा कान e a r ear third one is nose nose यानि nut nose का स्पेलिंग n o s e number four chest chest का स्पेलिंग c h e s t chest यानि हमारी छाती इसके बाद नीचे tummy tummy यानि pet t u m m y tummy इसके बाद finger finger यानि उंगली हमारी fingers f i n g e r s fingers इसके बाद legs legs यानि pair l e g leg leg के नीचे से अब पहले हमने उपर से नीचे तक सुरू किया अब नीचे से उपर तक स्पेलिंग सुरू करते हैं toes t o e s toes toes यानि हमारा जो पेर है उसका जो अंगुठा है पेर का उसको क्या बोलते हैं toes इसके बाद fit f e t fit यानि हमारा पेर जहां पे हम चपल पहनते हैं सूस पहनते हैं इसके उपर hand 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 यानि हाथ इसके उपर arm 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 यानि हमारे shoulders के नीचे जो muscles हैं arm arm यानि बाहू इसके उपर neck n e c k neck neck यानि करदन इसके उपर mouth m o u t h mouth यानि हमारा मू उसके बाद i e y e i यानि हमारी आख इस body parts के अलावा जो यहाँ पे नहीं दिये गए हैं इसे कोई body parts है जो आपको याद है yes अगर याद है तो बोलो अदर्वाइस मैं बोलती हूँ हो सुनो hair h a i r hair यानि हमारे बाल इसके बाद lips l i p s lips यानि हमारे hold इसके बाद लिप्स मूथ के अंदर जो क्या होता है हमारे tongue t o n g u e tongue उसके बाद teeth इसके बीच में जो हमारा घुटन होता है उसको क्या बोलते है नी k n e e knee उसके बाद को यह सा बोड़ी पार्ट से जो आप यहाँ पे नहीं दिया गया है elbow a l b w o elbow elbow यानि हमारी cone इसके बाद यह जो बोड़ी पार्ट से जो यहाँ पे आपको homework में complete करना है और सब भी letters capital letters लिखना है यहाँ पे one letter यहाँ पे सब भी letters capital दिये गए तो आपको भी पूरे spelling capital letter में लिखना है ओके ध्यान रखे बीच में एक capital और एक small नहीं आना चाहिए सब भी letters all letters are capital ओके और आपका work जो है केसा होना चाहिए neat and clean ओके तो आज का हमारा homework है body parts के जो name है वो आपको complete करने है ओके bye thank you कर दो